Hey guys welcome back to our YouTube channel Yoneek Classes. तो आज मैं आप सभी को कुछ इन्फॉर्म करने आई हूँ और मैं बताने आई हूँ, जैसे कि आज मैं एग्जाम सेंटर पे गई थी तो मुझे पता चला कि आपको कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल भी अलाउड नहीं की जाएगी एग्जाम सेंटर में अंदर ले जाने के लिए। वो कौन कौन सी चीज़ें हैं, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। और जिसका भी कल एग्जाम है उन सभी को ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्जाम जो है अटेम्प्ट करके आना है, डरना नहीं है। देखो डर तो होता है, थोड़ा बहुत डर लगता है हमको, ऐसा लगता है कि हाँ एग्जाम ठीक से होगा नहीं होगा, तो देखो डर के आगे जीत है, मैं तो यही बोलती हूँ सभी स्टूडेंट्स को। तो बिल्कुल बेडर होकर आपको जाना है, एग्जाम देकर आना है। अब कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो आपको जो है एग्जाम सेंटर में लेकर जानी नहीं है, तो देखो आपको जो है मोबाइल फ़ोन, एक तो मोबाइल फ़ोन बच्चे जो है मोबाइल फ़ोन लेकर जाते हैं, सोचते हैं कि हम जो है जैसे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अकेले जाते हैं, पेरेंट्स के साथ नहीं जाते हैं, तो कांटेक्ट करने के लिए सोचते हैं कि मोबाइल नंबर लेकर, जो मोबाइल है वो लेकर जाए या फिर स्मार्टफोन लेकर जाए, तो वो बिल्कुल अलाउड नहीं किया जाता है, स्मार्ट वॉच अलाउड नहीं की जाती है। अब स्टूडेंट्स के मन में होता है कि मैम या फिर कैसे फिर हम कैसे कांटेक्ट करेंगे अपने जो पेरेंट्स हैं उससे, तो सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं, वहाँ के जो गार्ड होते हैं बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। वहाँ पर जो गार्ड्स हैं वो भी आपकी बात करा देते हैं, गार्ड बात नहीं कराते तो बाहर पेरेंट्स भी इतने सारे होते हैं, किसी से भी आप जो रिक्वेस्ट कर सकते हो और पेरेंट्स जो आपसे आपसे जो आपके पेरेंट्स से बात करा सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, स्मार्ट वॉच जो है कोई नहीं लेके जाएगा। वॉच में इलेक्ट्रॉनिक जो चीज़ है यानी कि वॉच लेकर ही नहीं जानी है, जो भी उनको टाइम बताना है वो वहीं पर बताएंगे, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ तो आपको जो है मेट्रो कार्ड लेकर जा सकते हो, बिल्कुल अलाउड होता है, हर एग्जाम में अलाउड होता है। और कॉइन्स, कॉइन्स जो है यानी कि जो सिक्के होते हैं वो नहीं लेकर जाने होते हैं, और हम जो है नोट लेकर जा सकते हैं, सिक्के अलाउड नहीं होते हैं। बट एस ओ एस सी में देखें तो वो फिर भी कर देते होंगे अलाउड, पर अगर मेन एग्जाम में देखें कहीं पर भी तो जो सिक्के वो अलाउड नहीं होते हैं। तो इस अकॉर्डिंग मैं तो यही कहूंगी सिक्के मत लेकर जाओ, अपने नोट लेकर जाओ, क्योंकि वो जब चेक करेंगे तो उन्हें पता चल जाएगा कि हाँ कुछ अलग चीज़ है इसमें। और इसके साथ साथ चीटिंग करने के लिए सोच रहा है कोई बच्चा तो संभल जाओ, बिल्कुल भी आपको जो है एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा और पेनल्टी भी लग सकती है आपके ऊपर। तो इसलिए चीटिंग के लिए कोई भी चिट या फिर किसी भी तरीके की धोखाधड़ी वगैरह नहीं चलेगी। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ तो आप जो है कैप पहनकर जा सकते हो, बिल्कुल अलाउड है, कैप पहन के जा सकते हो आप। और इसके साथ साथ मोबाइल हो गया, हाँ ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल लेकर जा सकते हो, बट ऐसी वाटर बॉटल जिसपे कुछ लगा हुआ है, कुछ चिपका हुआ है, तो वो चीज़ नहीं लेकर जानी है। आर पार पानी देख सके ऐसी वाटर बॉटल आपको लेकर जानी है, ठीक है। इसके साथ और क्या हो सकता है, मेरे ख्याल से हाँ बॉल ब्लू पेन ही लेकर जाओगे, जेल पेन को अलाउड तो कर देंगे, वो चेक नहीं करेंगे, बट वहां पर जब O M R sheet fill करोगे तो ओ एम आर शीट अगर जेल पेन से आपने जो है फिल कर दिया तो वो आपकी जो है मानी नहीं जाएगी बिल्कुल भी, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रही हूँ इन बातों का ध्यान रखना है आपको। तो ड्रेस कोड, ड्रेस कोड का मैंने ऑलरेडी बता दिया है, आप फॉर्मल और यूनिफॉर्म कोई भी पहन के जा सकते हो या फिर अपने घर की भी जो है पहन के जा सकते हो। उसमें जो है कुछ बातों का ध्यान रखना है और वो बातें कौन कौन सी है मैंने जो है ड्रेस कोड की वीडियो में आपको बनाकर आ, कल ही डाल दी थी, ठीक है, उसको देख सकते हो ध्यान से और हर एक चीज वही फॉलो करके जानी है। ऐसा नहीं है कि अपने आप को बन ठन के लेकर जाना, नहीं। और जो चीजें मैंने बताई, कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड जो है वो ट्रांसपेरेंट बोलते हैं। कुछ कुछ एसओसी स्कूल होंगे जो अलाउड कर देंगे वैसे जो बोर्ड्स होते हैं, बट कुछ जो एसओसी स्कूल्स हैं या फिर एसकेवी स्कूल में बच्चों का एग्जाम हो रहा है, किसी का गवर्नमेंट स्कूल में भी हो रहा है, तो वो अलाउड नहीं करेंगे, तो आपको ही वहां पर जो है टाइम वेस्ट लगेगा, आपको लगेगा मेरे साथ ये क्या हो गया। तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि उस टाइम पर जब हम एग्जाम देने जा रहे होते हैं ना, तो ऐसा होता है कि हमारे मन में ओहो मेरा तो बोर्ड भी रखवा लिया इन्होंने, अब मैं तो जेल पेन उठा कर लिया है, मैं क्या करूँ, सभी बच्चों के पास तो बॉल पेन है। हमें जो है एक तरीके से टेंशन और बढ़ जाती है। एक तो एग्जाम की टेंशन रहती है, एक टेंशन हो जाती है अब मैं क्या करूं, मेरे साथ ऐसा हो रखा है, इसलिए मैं बता रही हूँ आप सभी को, तो ऐसी चीज मत करो। जब मैं छोटी थी तो मैंने जो है मैं अपना बोर्ड ले जाना जो है भूल गई, और उस टाइम पे जो डेस्क होते थे ना वो भाई इतने बेकार डेस्क था मेरे को जो मिला था, वो तो मेरी एक फ्रेंड इतनी अच्छी थी, उसने जो है उसका डेस्क अच्छा था तो उसने मुझको अपना बोर्ड दे दिया, कार्डबोर्ड, और खुद उसको बिना उसके लिखा उसने। तो ऐसी छोटी छोटी गलतियां हो जाती है हमसे, तो इसलिए मैं अपना एक्सपीरियंस इसलिए शेयर कर रही हूँ कि आप जो है अभी बैठकर, यानी कि अपने एग्जाम से पहले बैठकर एक रात पहले हर चीज को डाल लो। ये मत सोचो कि कल उठकर डालेंगे या फिर हम जो है एग्जाम जाने से पहले हम सब कुछ प्रिपेयर कर लेंगे, तो नहीं हो पाता, कुछ ना कुछ हमारी चीज छूट जाती है। और जो इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं admit card में कि ये चीजें लेकर जानी है, वो आपको लेकर जानी है, नहीं लेकर जाओगे तो सब कुछ बिगड़ जाएगा, एंट्री ही नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। और वहां पर क्या होता है, एक बजे तक का, जैसे जो गेट क्लोज टाइम है वो एक बजे तक का है, तो एक ही बजे छोड़ेंगे आपको। तो अपने पेरेंट्स को आप आराम से बोल सकते हो कि एक बजे हमें लेने आ सकता है, ठीक है, आ सकते हैं। और जो एंट्री टाइम जितना इन्होंने बोल रखा है दस बजे, तो दस ही बजे आपको एंट्री मिलेगी, बट उससे पहले वहां पर आपको पहुंचना है, पहुंचने के बाद अपने डॉक्यूमेंट चेक करवाने हैं और लाइन वगैरह लगती है वहां पे, रोल नंबर वगैरह चेक किए जाते हैं, तो बड़ा प्रोसेस होता है, इसलिए आपको जो है टाइम से पहले जाना पड़ेगा। और बस यही इन्फॉर्म करना था मुझे आप सभी को। तो अच्छे से एग्जाम करके आना है, बिल्कुल अच्छे से, कोई गड़बड़ी नहीं करनी है। आपको चाहे कितनी बार पूछना पड़े, उस टीचर से पूछो, उस एग्जामिनर से पूछो, उनका काम यही है कि आपको गाइड करे वो, तो वो गाइड करेंगे अच्छे तरीके से। आप उनसे फर्स्ट टाइम मिल रहे हो, शायद ये लास्ट टाइम हो आपका उनसे मिलना, क्योंकि दूसरे स्कूल में ही आपका जो है आ, मुश्किल से ऐसा होता है कि सेंटर वाले स्कूल में ही हमें जो है एडमिशन मिलता है। तो इसलिए मैं ये बोल रही हूँ कि आप जो है उनसे बेझिझक चीजें पूछो। अगर ओएमआर शीट में कहीं पर गड़बड़ लग रही है कि मेरे यहाँ पे गड़बड़ होगी, तो उनसे पूछो। करेक्शन करने का मौका नहीं मिलता है ओएमआर शीट में, तो अच्छे से करना है, बिल्कुल अच्छे से। अगर किसी ऑप्शन को गलत से टिक कर दिया तो हो गया टिक। तो ये मेरी, मैंने इसलिए बताया, ओएमआर शीट की वीडियो देख लेना, मैंने आपको समझाया किस तरीके से आपको चीजें वहां पे करके आनी है, तो उन चीजों को ध्यान में रख के करोगे तो हो जाएगा।
और पेपर इतना डिफिकल्ट नहीं आता है गाइज, बिल्कुल नहीं आता है, मॉडरेट रहता है और कई बार तो इजी आ जाता है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि इतना डरो मत, बिल्कुल भी मत डरो। और स्टेम में होता है कि कई बार जो है, जो एग्ज़ाम है वो हाई लेवल का लगे उनको, तो वो भी देखा जाएगा, जो होगा वो आगे होगा। आपका टाइम है, आपको मेहनत करनी है तो मेहनत की आपने, अब जो होना है वो आगे होना, उसके लिए छोड़ दो। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी, इंफॉर्मेटिव लगी और कुछ आपको सीखने के लिए मिला तो आप इसको लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड्स में, और साथ ही साथ जो Telegram group को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और इंस्टाग्राम आईडी जो है yoneek classes के नाम से, उसको भी फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching this video और लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, like share and subscribe. Thank you.